हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल gs ki khan. तो आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ में आपके एग्जाम के लिए पॉलिटी से संबंधित कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो फ्रेंड्स, पॉलिटी से संबंधित कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिसमें मुख्य रूप से संशोधन और अनुच्छेद से संबंधित क्वेश्चंस को हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आशा करेंगे जो क्लास है आपको काफ़ी अच्छी लगेगी, पसंद आएगी। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, आप सब लोग अपने क्लास को सपोर्ट करने के लिए क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो अगर आपको क्लास अच्छी लगी, पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बट इससे पहले आप सब लोग अपने क्लास को एक बार शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो हम सब लोगों आप लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे कि क्लास को अपने मैक्सिमम शेयर कीजिए। ओके, चलिए, आपका पहला प्रश्न दिया गया है कि मूल संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और कितनी अनुसूचियां थीं। चलिए, आपके ऑप्शंस हैं 390 अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां, 395 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां, 395 अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां, 495 अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां। कमेंट करें कि मूल संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और कुल कितनी अनुसूचियां थीं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी, तो बिल्कुल सही आंसर है 395 अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां। ओके डियर फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। बताइए, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है। चलिए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा, उद्देशिका। तो संविधान की उद्देशिका को जो है, भारतीय संविधान की उद्देशिका को संविधान की आत्मा कहा जाता है। तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि किस संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया। तो किस संशोधन के द्वारा जो है भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था। आपके ऑप्शंस हैं 73वें संविधान संशोधन के द्वारा, 52वें संविधान संशोधन के द्वारा, 42वें संविधान संशोधन के द्वारा या 93वें संविधान संशोधन के द्वारा। तो किस संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया, बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, 42वें संविधान संशोधन के द्वारा। ठीक है, 42वें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था। तो ऐसे में अगर आप अपने इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी चुन रहे हैं तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। ठीक है, चलिए डियर फ्रेंड्स, हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। आप लोग क्लास को सपोर्ट करने के लिए क्लास को शेयर जरूर करते रहिएगा, मैं ये चीज़ मैं आपसे बार बार बोलता हूँ। ठीक है, चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है, बताइए। तो भारतीय संविधान जो है किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? आपके ऑप्शन हैं एकल नागरिकता, दोहरी नागरिकता, राज्य की नागरिकता या कोई नहीं। इस क्वेश्चन का right answer option number A हमारा हो जाएगा, एकल नागरिकता। ठीक है, तो भारतीय संविधान एकल नागरिकता प्रदान करता है, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा ए आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, बताइए कि जो एकल नागरिकता है इसका प्रावधान किस देश से लिया गया है। अगर हम बात करें ऑप्शंस की, तीन ऑप्शंस आपके सामने, जैसे संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, जर्मनी या ब्रिटेन। तीन ऑप्शंस आपके सामने, बताइए। देखिए एकल नागरिकता का जो प्रावधान है ये ब्रिटेन से लिया गया है। कहाँ से? तो फ्रेंड्स ये ब्रिटेन से लिया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा डी हो जाएगा, जो कि इसमें बी ऑप्शन मिसप्रिंट है उसको छोड़िए। ठीक है, बी मिसप्रिंट है तो डी ऑप्शन हमारा जिनका आंसर आया हुआ है ब्रिटेन, बिल्कुल सही आंसर है। तो एकल नागरिकता का जो प्रावधान है ब्रिटेन से लिया गया है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया है, बताइए। तो अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 19 या अनुच्छेद 21, बताइए। तो संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया है, कमेंट करें। इस क्वेश्चन का right answer option number B हो जाएगा, अनुच्छेद 17। ठीक है, तो अनुच्छेद 17, option B is the right answer of this question. चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है कि राज्य की नीति निदेशक सिद्धांतों में कौन सा सुरक्षा और संवर्धन से संबंधित है? बताइए। तो निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा अनुच्छेद है जो कि राज्य की नीति निदेशक सिद्धांतों में जो है अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा होना चाहिए, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? बताइए। तो ये अनुच्छेद 51 है, ठीक है। अनुच्छेद 51 जो है ये अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है, याद रखिएगा। ऑप्शन सी अगर आप चुने इस क्वेश्चन का आंसर तो बिल्कुल सही उत्तर है आपका, ठीक है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति होना चाहिए, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व किस प्रकार पद से हटाया जा सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति को, ओके। तो फ्रेंड्स भारत के राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल के दौरान जो है किस प्रक्रिया द्वारा उसके पद से उसको हटा सकते हैं? आपके ऑप्शन है महाभियोग द्वारा, संसद के किसी भी सदन द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा या सर्वोच्च न्यायालय द्वारा। आसान क्वेश्चन है, कमेंट करें फटाफट से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, महाभियोग द्वारा। ओके, चलिए अगला प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने की अधिकार किसे प्राप्त है? देखिए किस प्रकार हटा सकते हैं, तो महाभियोग द्वारा हटा सकते हैं। अब ये जो राष्ट्रपति होते हैं इनको पद से हटाने का अधिकार प्राप्त किसको है? ऑप्शंस दिए गए हैं आपको, प्रधानमंत्री को, सर्वोच्च न्यायालय को, संसद को या संसद के अध्यक्ष को। बताइए। इस क्वेश्चन का right answer option number C हो जाएगा, संसद को। ओके, किसको प्राप्त है ये? तो इस अधिकार संसद को प्राप्त होते हैं। ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, अनुच्छेद 61 के अंतर्गत राष्ट्रपति पर सदन द्वारा प्रारंभ किया जा सकता है। बताइए। तो अनुच्छेद 61, ओके फ्रेंड्स क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अनुच्छेद 61 के अंतर्गत राष्ट्रपति पर जो महाभियोग है, ठीक है, राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद के किस सदन द्वारा प्रारंभ किया जा सकता है? बताइए। जो राष्ट्रपति पर महाभियोग होता है, महाभियोग जो होता है ये किस सदन द्वारा प्रारंभ होता है? ऑप्शन है आपके संसद के किसी भी सदन द्वारा, संसद के निम्न सदन द्वारा, संसद के उच्च सदन द्वारा, ये इनमें से कोई नहीं। चलिए बताइए।
देखिए, महाभियोग की जो प्रक्रिया होती है ये संसद के किसी भी सदन से प्रारंभ कर सकते हैं। तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा ए आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? बताइए। तो राज्यसभा का सभापति कौन होता है? भारत का उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति? बताइए। चलिए, तो उपराष्ट्रपति, ऑप्शन बी मान सकते हैं इसको, ठीक है। तो उपराष्ट्रपति जो होता है ये भारत का सभापति होता है, सॉरी राज्यसभा का सभापति होता है। ओके, राज्यसभा का जो है राष्ट्रसभापति कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होता है। तो ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा बी आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करके देता है? बताइए। तो ऑप्शन है आपकी उपराष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को, लोकसभा अध्यक्ष को या महान्यायवादी को। बताइए। चलिए, तो जो भारत का राष्ट्रपति होता है तो ये अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को संबोधित करके देता है। किसको फ्रेंड? तो उपराष्ट्रपति को संबोधित करके देता है। जैसे हम लोग लिखते हैं ना, जैसे प्रिंसिपल के लिए लिखते हैं एप्लीकेशन, स्कूल में जब थे तो प्रिंसिपल के लिए लिखते थे कि टू the principal, सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, ऐसे लिखते थे ना। तो ऐसे ही जो राष्ट्रपति होता है वो उपराष्ट्रपति को संबोधित करके अपनी त्यागपत्र लिखता है। ओके, समझ में आ गया? तो ऑप्शन नंबर ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न, केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? वेरी इजी क्वेश्चन, बहुत ही आसान प्रश्न है। तो केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या सर्वोच्च न्यायालय? बताइए। चलिए, तो केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? तो ये होता है प्रधानमंत्री। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो केंद्र सरकार का प्रमुख कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न कि भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितने वर्ष होना चाहिए? वेरी इजी क्वेश्चन, बताइए। तो भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 35 या 30 वर्ष, 21 वर्ष, 25 वर्ष। तीन ऑप्शंस आपके सामने हैं, फटाफट से बताइए। इन्हीं तीन में से एक आपका राइट आंसर भी है, फटाफट से कमेंट करें।
तो भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए जो न्यूनतम आयु है ये 25 वर्ष होनी चाहिए। क्लियर। ऑप्शन डी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, 25 वर्ष होनी चाहिए। ऑप्शन डी जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस प्रश्न में बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है? बताइए कि संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है। ऑप्शन है आपके अनुच्छेद 352(3) में, अनुच्छेद 352(5) में, अनुच्छेद 452(3) में या अनुच्छेद 304 में। बताइए तो संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है, कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा ए, अनुच्छेद 352(3) में। ठीक है, अनुच्छेद 352(3) में संविधान के अनुच्छेद 352 के भाग 3 में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है। ओके, चलिए अगला प्रश्न दिया गया है कि भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? बताइए तो भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? आपके ऑप्शन है भारत का महान्यायवादी, राष्ट्रपति, कानून मंत्री या भारत के सॉलिसिटर जनरल। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, भारत का महान्यायवादी। भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? भारत का महान्यायवादी होता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक को परिभाषित किया गया है? अनुच्छेद 110, अनुच्छेद 110, चलिए दो बार हो गया, ठीक है, अनुच्छेद 52 या अनुच्छेद 141। तो संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक को परिभाषित किया गया है बताइए। इसको 12 कर लेते हैं, चलिए बताइए। ऑप्शन बी, ठीक है, संविधान के अनुच्छेद 110 के अंतर्गत धन विधेयक को परिभाषित किया गया है। ओके, इस क्वेश्चन का right answer friends option number हमारा बी हो जाएगा। क्लियर। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न दिया गया फ्रेंड्स कि लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो 550, 545, 530 या 532। बताइए कि लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है?
चलिए अगर बात की जाए इस क्वेश्चन के आंसर की, तो अगर आपने अपना आंसर ऑप्शन नंबर डी चुना हुआ है 552, ठीक है, तो जिनका भी आंसर फ्रेंड्स इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर डी आ रहा है 552 बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, तो लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो 552 हो सकती है। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर डी आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? बताइए फ्रेंड्स कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए जो न्यूनतम आयु है वो कितनी होनी चाहिए? बताइए कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन है आपके 35 वर्ष, 30 वर्ष, 45 वर्ष या 25 वर्ष। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा बी, 30 वर्ष। ठीक है, तो राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष होनी चाहिए। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर बी आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, संसद के किस सदन अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है? संसद के किस सदन का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है? कमेंट करें, संसद के किस सदन का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है? आपके ऑप्शन है राज्यसभा का, नेक्स्ट ऑप्शन लोकसभा का, विधान परिषद की विधानसभा। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा ए। ठीक है, तो संसद के जो है राज्यसभा का जो सदन का अध्यक्ष है वो उसका सदस्य नहीं होता है। ओके, तो ऐसे में जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर ए आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि लोकसभा चुनाव में निर्धारित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? बताइए। तो लोकसभा चुनाव में निर्धारित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन है आपके 25 वर्ष, 30 वर्ष, 35 वर्ष या 21 वर्ष। बताइए।
चलिए, तो आपके इस क्वेश्चन का right answer friends option number A हो जाएगा, 25 वर्ष। ठीक है, कितनी होनी चाहिए? तो ये 25 वर्ष होनी चाहिए। चलिए तो फ्रेंड्स हम देखते हैं फटाफट से इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि लोकसभा की वर्तमान सदस्य संख्या कितनी है? बताइए कि लोकसभा की वर्तमान जो सदस्य संख्या है वो कितनी है? आपके ऑप्शन है 550, 552, 530 या 545। कमेंट करें। चलिए तो फ्रेंड्स अगर बात की जाए इसके आंसर की, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा डी हो जाएगा। ठीक है, 545 कि लोकसभा की वर्तमान सदस्य संख्या कितनी है, तो ये 545 है। Okay, option D is the right answer. चलिए अगला प्रश्न कि संसदीय व्यवस्था में शून्यकाल किस देश की देन है? चलिए, शून्यकाल होता है 0 आवर, ठीक है, ये किस देश की देन है? आपके ऑप्शंस दिए गए हैं संयुक्त राज्य अमेरिका की, रूस की, भारत की या जर्मनी की। बताइए शून्यकाल किस देश की देन है? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा सी। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। तो ये भारत की देन है शून्यकाल। क्लियर, ऑप्शन सी जिनका भी आंसर आया हुआ है, वेरी गुड। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि सदन की कार्यवाही का प्रथम घंटा क्या कहलाता है? Good question. सदन की कार्यवाही जो प्रारंभ होती है तो इसके जो प्रारंभ में जो पहला घंटा होता है उसको क्या कहा जाता है? आपके ऑप्शन से प्रश्नकाल, शून्यकाल, गणपूर्ति या इनमें से कोई नहीं। बताइए। तो इसको क्वेश्चन our या प्रश्नकाल कहते हैं। ओके, तो जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर ए आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो इसको प्रश्नकाल कहते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो प्रधानमंत्री के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा, उपराष्ट्रपति के द्वारा या लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा। तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न दिया गया, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? गुड क्वेश्चन, बहुत आसान प्रश्न है। बताइए कि संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसको चुना गया था? ऑप्शन है आपके V K Mukherjee, doctor Sachchidanand Sinha, doctor Rajendra Prasad या सर BN Rao. तो संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसको चुना गया बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा C, doctor Rajendra Prasad. Okay, doctor Rajendra Prasad को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया था। क्लियर। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के निर्माण काल में संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो 12, 15, 10 या 9। तो भारतीय संविधान के निर्माण काल में संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा ए, 12। कितने हुए थे? तो ये कुल 12 अधिवेशन हुए थे। जिनका भी आंसर इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं बार बार से कि प्लीज़ फ्रेंड्स आप सब लोग एक बार अपने क्लास को सपोर्ट करने के लिए क्लास को शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। कुछ आसान क्वेश्चन है, कुछ कठिन क्वेश्चन है, पूरा कलेक्शन आपके लिए हम लेकर के आए हुए हैं, ठीक है। और ये इसका पार्ट फर्स्ट है, सपोर्ट करेंगे अगर आप लोग इस क्लास को तो इसका पार्ट सेकंड थर्ड भी हम लेकर के आएंगे। तो भारतीय संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे बताइए। ऑप्शन है आपके sir BN Rao, Jawaharlal Nehru, doctor BR Ambedkar या सरदार वल्लभ भाई पटेल, बताइए। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा ए, सर BN Rao, ठीक है। तो फ्रेंड्स सर BN Rao जो है ये संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे। क्लियर। तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा ए आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, भारत का संविधान कब स्वीकार किया गया? चलिए बताइए फ्रेंड्स, भारत का संविधान स्वीकार इसको कब किया गया था, कमेंट करें।
देखिए, तो आपको पता है 26 नवंबर 1949 को, कब? तो इसमें ऑप्शन में हटा दीजिए, 26 नवंबर 1949 को भारतीय संविधान को स्वीकार किया गया था और 26 जनवरी को इसको लागू कर दिया गया था। तो ऐसे में जिनका भी जो है आंसर 26 नवंबर 1949 आया हुआ है वो बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिए तो डियर फ्रेंड्स, हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो रूस के संविधान से, अमेरिका के संविधान से, जर्मनी के संविधान से या जापान के संविधान से? तो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार किस देश से लिया गया है बताइए। इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा, आंसर रूस के संविधान से। ठीक है, तो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का जो विचार है ये रूस के संविधान से लिया गया है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है, रूस के संविधान से। क्लियर। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की संकल्पना किस देश के संविधान से ली गई है? बताइए। भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की संकल्पना जो है ये किस देश के संविधान से ली गई है? आपके ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, आयरलैंड, ब्रिटेन या ऑस्ट्रेलिया। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है, भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की जो संकल्पना है ये संयुक्त राज्य अमेरिका से ली गई है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा ए आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, भारत के संविधान में सम्मिलित आपातकालीन उपबंध किस देश के संविधान से प्रेरित है? बताइए कि भारत के संविधान में सम्मिलित आपातकालीन उपबंध जो है ये किस देश के संविधान से प्रेरित है? ऑप्शन है आपके ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, जापान या आयरलैंड। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जर्मनी। ठीक है, तो भारत के संविधान में सम्मिलित जो आपातकालीन उपबंध है ये जर्मनी के संविधान से प्रेरित है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा बी आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों का प्रावधान किस देश के संविधान से प्रेरित है? बताइए। तो भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों का जो प्रावधान है ये किस देश के संविधान से प्रेरित है? आपके ऑप्शन है रूस, साउथ अफ्रीका, कनाडा या फ्रांस। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रूस। तो भारतीय संविधान में जो मूल कर्तव्यों का प्रावधान है ये रूस के जो है संविधान से प्रेरित है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा ए आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में किस प्रकार की शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है? बताइए। तो भारतीय संविधान में किस प्रकार की शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है? ऑप्शन हैं आपके संस्थात्मक, संघीय, एकात्मक या संघीय और संसदीय। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, संसदात्मक। ठीक है, तो भारतीय संविधान में संसदात्मक शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है। इसमें जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है वो हमारा इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है, संसदात्मक। चलिए अगला प्रश्न, संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत होगा। बताइए। संविधान के प्रथम अनुच्छेद यानी कि अनुच्छेद 1 है ना, तो अनुच्छेद 1 के अनुसार भारत क्या होगा? राज्यों का संघ, केंद्र शासित राज्यों का संघ, राज्यों व केंद्र शासित राज्य, ये इनमें से कोई नहीं। कमेंट करें। चलिए, तो अनुच्छेद 1 में क्या कहा गया कि भारत जो है राज्यों का संघ होगा, है ना। क्या बोला गया है कि भारत जो है ये राज्यों का संघ होगा। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए वेरी गुड, आंसर करते रहिए आप लोग। ऑप्शन नंबर ए हमारा इस प्रश्न में बिल्कुल सही उत्तर है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, भाषाई आधार पर भारत में सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया? तो आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पंजाब या राजस्थान। बताइए, भाषाई आधार पर भारत में सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया था? वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ए आंध्र प्रदेश, तो बिल्कुल सही आंसर है। तो भाषाई आधार पर सबसे पहले आंध्र प्रदेश राज्य का गठन किया गया था। ओके, ऑप्शन नंबर ए अगर आप चुने इस क्वेश्चन का आंसर, वेरी गुड। हम देखते हैं फ्रेंड्स इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, कितने वर्षों तक रहने पर भारतीय नागरिकता भारत से बाहर कर दी जाएगी? बताइए। तो फ्रेंड्स, अगर कितने वर्षों तक कोई व्यक्ति लगातार भारत से बाहर रहे तो उसकी जो नागरिकता है वो समाप्त कर दी जाएगी। बताइए, 7 वर्ष, 5 वर्ष, 10 वर्ष या 12 वर्ष? कमेंट करें। चलिए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा ए, 7 वर्ष। कितने वर्षों तक? तो लगातार 7 वर्षों तक बाहर रहने पर जो भारतीय नागरिकता है ये समाप्त कर दी जाती है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधि के समकक्ष समता के अधिकार से संबंधित है? बताइए। तो भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विधि के समकक्ष समता के अधिकार से संबंधित है? बताइए। आपके ऑप्शंस हैं अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 15 या अनुच्छेद 14। बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 14। ओके, ऑप्शन डी अगर ऑप्शन है इसका आंसर, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वाक स्वतंत्रता के मूल अधिकार का प्रावधान किया गया है? बताइए। तो अनुच्छेद 44 में, अनुच्छेद 32 में, अनुच्छेद 19 में या अनुच्छेद 51A में। तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वाक स्वतंत्रता के मूल अधिकार का प्रावधान किया गया है? कमेंट करें। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा बी। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी, बी नहीं सी हो जाएगा, अनुच्छेद 19 में। ओके, तो अनुच्छेद 19 में वाक स्वतंत्रता के मूल अधिकारों का प्रावधान किया गया है। Clear, option number C is the right answer of this question. देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है? बताइए। तो एक ऑप्शन में से तो न्यायपालिका, प्रधानमंत्री या संसद, तीन ऑप्शंस आपके सामने हैं और फ्रेंड्स इन्हीं तीन में से ही एक आपका राइट आंसर भी है। तो फटाफट से कमेंट करिए कि मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, न्यायपालिका। ठीक है, तो मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन होता है? न्यायपालिका जो है मौलिक अधिकारों का संरक्षक होता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए कौन सी याचिका दायर की जा सकती है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण, उत्प्रेषण, परमादेश, निषेध। बताइए व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए कौन सी याचिका दायर की जा सकती है? कमेंट करें। चलिए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर बात की जाए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बंदी प्रत्यक्षीकरण। ओके, तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दायर कर सकते हैं। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य उल्लेखित हैं? बताइए। तो भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य जो है उल्लेखित है? आपके ऑप्शंस हैं भाग 4A, तो भाग 5A, भाग 4A, भाग 6A या भाग 6C। बताइए, सॉरी भाग 4C। बताइए। देखिए भाग 4A, option number B याद रखिएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स संविधान के भाग 4A में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है ये वाला। ठीक है, तो ऑप्शन बी है जिनका भी आंसर आ रहा है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए हम देखते हैं फटाफट से इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति पद के लिए पुनः निर्वाचन की पात्रता निर्धारित करता है? तो भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति पद के लिए पुनः निर्वाचन की पात्रता निर्धारित करता है? ऑप्शन है आपके अनुच्छेद 54, अनुच्छेद 57, अनुच्छेद 55, अनुच्छेद 58। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 57। ठीक है, संविधान के अनुच्छेद 57, समझ रहे हैं? संविधान का अनुच्छेद 57 है ये राष्ट्रपति पद के लिए पुनः निर्वाचन की पात्रता निर्धारित करता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से हटाने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से हटाने का अधिकार किसको प्राप्त है? आपके ऑप्शन है संसद को, लोकसभा को, राज्यसभा को या राष्ट्रपति को। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से हटाने का अधिकार किसको प्राप्त है, बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति को। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसके पद से हटाने का अधिकार जो है ये राष्ट्रपति को प्राप्त है। तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, राष्ट्रपति। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि लोकसभा और राज्यसभा का संयुक्त अधिवेशन किसके द्वारा आहूत होता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा, उपराष्ट्रपति के द्वारा, लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा या राज्यसभा के द्वारा। तो लोकसभा और राज्यसभा का संयुक्त अधिवेशन किसके द्वारा आहूत होता है, बताइए। इस क्वेश्चन का right answer friends option number हमारा ए हो जाएगा, राष्ट्रपति के द्वारा। क्लियर। तो ऑप्शन नंबर ए जिनका भी आंसर आ रहा है वो हमारा इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है, राष्ट्रपति के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न, वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, वित्त मंत्री, लोकसभा उपाध्यक्ष। बताइए कि वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा बी, राष्ट्रपति। क्लियर। तो ऑप्शन नंबर बी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, तो वित्त आयोग की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न जरा ध्यान से पढ़िएगा। प्रश्न है फ्रेंड्स कि किस सदन की अध्यक्षता ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाती है जो उस सदन का सदस्य नहीं होता है? अच्छा प्रश्न है, बताइए। ऑप्शन है आपके राज्यसभा, लोकसभा, विधान परिषद या विधानसभा। तो किस सदन की अध्यक्षता ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाती है जो उस सदन का सदस्य नहीं होता है? चलिए इस क्वेश्चन के आंसर की अगर बात की जाए तो जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है राज्यसभा, बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, राज्यसभा। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम फटाफट से अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न, प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? गुड क्वेश्चन, बताइए। तो फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन है आपके राष्ट्रपति के द्वारा, उपराष्ट्रपति के द्वारा, लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा या महान्यायवादी के द्वारा। बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा ए। ठीक है, किसके द्वारा? तो राष्ट्रपति के द्वारा। तो प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति है ये राष्ट्रपति करते हैं, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कि संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके अधीन होती है? तो राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, वित्त मंत्री। संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके अधीन होती है, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा बी, प्रधानमंत्री। ठीक है, तो संसदीय शासन व्यवस्था में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति के अधीन होती है। ठीक है, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा बी आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श कौन देता है? तो विधि आयोग, महान्यायवादी, उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या सॉलिसिटर जनरल। बताइए। तो भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श कौन देता है, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा बी, महान्यायवादी। ठीक है, तो भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श कौन देता है? तो महान्यायवादी, जो कि अटॉर्नी जनरल होता है, ये देता है। ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो लोकसभा उपाध्यक्ष को, प्रधानमंत्री को या उपराष्ट्रपति को। बताइए फ्रेंड, लोकसभा अध्यक्ष जो होते हैं ये अपना त्यागपत्र किसको सौंपते हैं, बताइए। चलिए अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की, तो जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है कि लोकसभा उपाध्यक्ष को। तो लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र जो है लोकसभा का जो उपाध्यक्ष होता है इसको सौंपता है। ओके, जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न कि राज्यसभा की अधिकतम निर्धारित संख्या कितनी है? 230, 350, 250, 245। तो राज्यसभा की अधिकतम निर्धारित संख्या कितनी है बताइए। इस क्वेश्चन का right answer option number C हो जाएगा, 250। ठीक है, कितनी है? 250 है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न कि एक वर्ष में लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? तो एक वर्ष में लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं बताइए। आपके ऑप्शन है 2, 3, 4 या 1। इस क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा 2। ठीक है, तो फ्रेंड्स एक वर्ष में लोकसभा के कम से कम 2 सत्र बुलाए जाते हैं। ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि एक वर्ष में लोकसभा के कम से कम 2 सत्रों को बुलाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न, भारत की संघीय शासन प्रणाली किस देश के संविधान से प्रेरित है? Canada, Britain, Germany. तो भारत की संघीय शासन प्रणाली जो है किस देश के संविधान से प्रेरित है, कमेंट करें। Option number A Canada. Okay, option number A जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। तो भारत की संघीय शासन प्रणाली किस देश के संविधान से प्रेरित है बताइए। ठीक है, तो ये कनाडा से है। Option A is the right answer. अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि आपात उपबंध आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है। अच्छा प्रश्न है, दोबारा से पढ़ लीजिए कि आपात उपबंध आपातकाल में किसी राज्य विधानसभा की अवधि किसके द्वारा बढ़ाई जा सकती है? ऑप्शन है आपके संसद द्वारा, विधानसभा द्वारा, लोकसभा द्वारा या विधान परिषद द्वारा। बताइए। ये संसद द्वारा बढ़ा सकते हैं। किसके द्वारा फ्रेंड्स? संसद के द्वारा। ऑप्शन ए अगर आपने चुना हुआ है इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही उत्तर है आपके लिए। ठीक है, संसद के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न कि राज्य में राष्ट्रपति शासन किसकी सलाह पर किया जाता है? तो मुख्यमंत्री, राज्यपाल की, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, ये इनमें से कोई नहीं। तो राज्य में राष्ट्रपति शासन किसकी सलाह पर किया जाता है बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा, राज्यपाल की। ठीक है, तो भारत में राष्ट्रपति शासन राज्यपाल की सलाह पर किया जाता है। ओके, ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, राष्ट्रपति शासन अधिकतम कितनी अवधि तक लगाया जा सकता है? बताइए कि राष्ट्रपति शासन को अधिकतम कितने साल के लिए, कितनी अवधि के लिए इम्प्लीमेंट कर सकते हैं? बताइए, 1 वर्ष, 3 वर्ष या 2 वर्ष? बताइए। चलिए, तो राष्ट्रपति शासन को ज़्यादा से ज़्यादा 3 वर्षों के लिए लगाया जा सकता है। ठीक है, कितने? 3 वर्षों के लिए इसको अधिकतम लगा सकते हैं। तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी आ रहा है फ्रेंड्स, वेरी गुड। चलिए अगला प्रश्न, वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों को संसद सदन के समक्ष कौन रखवाता है? भारत के उपराष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति, भारत के वित्त मंत्री, भारत के प्रधानमंत्री। तो क्वेश्चन दोबारा से पढ़ लीजिए कि वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों को संसद जो है संसद सदन के समक्ष कौन रखवाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा, भारत के राष्ट्रपति। क्लियर, तो जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, भारत के राष्ट्रपति, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, भारत में वित्त आयोग का गठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? अनुच्छेद 281, अनुच्छेद 356, अनुच्छेद 180 या अनुच्छेद 280। तो भारत में वित्त आयोग का गठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 280। ठीक है, तो अनुच्छेद 280 के अंतर्गत किया गया है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर हमारा डी आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए फ्रेंड्स बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, अनुच्छेद 280 के अंतर्गत भारत में वित्त आयोग का गठन किया गया है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, भारत की संचित निधि में से राज्यों के राजस्व में सहायता अनुदान कौन सा विनियमित करता है? बताइए। तो भारत की संचित निधि में से राज्यों के राजस्व में सहायता अनुदान को कौन विनियमित करता है? आपके ऑप्शन है वित्त आयोग, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग, योजना आयोग या वेतन आयोग। बताइए। ऑप्शन नंबर ए वित्त आयोग। कौन करता है? तो फ्रेंड्स ये वित्त आयोग करता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड्स, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? Very easy question. तो नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो नीति आयोग का अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री। कौन होता है? प्रधानमंत्री नीति आयोग का अध्यक्ष होता है। जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। तो नीति आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। अगला प्रश्न, भारत के मुख्य आयुक्त की पदावधि क्या है? बताइए। ऑप्शन आपके सामने है। भारत के मुख्य आयुक्त की पदावधि क्या है? देखिए ये होती है 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु, जो भी पहले हो। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना हुआ है तो बिल्कुल सही आंसर है आपके लिए। चलिए हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? बताइए। राष्ट्रपति द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश द्वारा या लोकसभा का अध्यक्ष? भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति द्वारा। क्लियर? जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में इतना ही रखते हैं, ठीक है। तो आज की इस क्लास में इतना ही। आशा करेंगे जो क्लास क्वेश्चन आए हैं आप सबको काफ़ी अच्छे लगे होंगे, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में इतना ही। जिन भी लोगों ने क्लास को लाइक नहीं किया है क्लास को लाइक कर दें। जिन भी लोगों ने फ्रेंड्स क्लास को अपने शेयर नहीं किया है वो सब लोग क्लास को अपने शेयर भी कर दें, ठीक है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब लोग क्लास को अपने फटाफट से लाइक और शेयर कर दीजिए। चलिए, तो मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, पढ़ाई करते रहें। Take care friends, bye bye.